अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, how are you? उम्मीद नहीं, यकीन है आप बिल्कुल ठीक होंगे, क्योंकि हमेशा की तरह मेरी दुआएं मेरे व्यूअर्स के साथ हैं और यकीनन आपकी दुआएं भी मेरे साथ होंगी। तो लेक्चर को कंटिन्यू करने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हमारी जो एडजेक्टिव की सीरीज़ थी वो हर लिहाज से मुकम्मल हो चुकी। अब हम स्टार्ट करेंगे pronoun। Pronoun क्या है और इसकी टाइप्स कौन-कौन सी हैं। आज के लेक्चर में जस्ट इसकी टाइप्स को डिफाइन और विद एग्जाम्पल के साथ डिस्कस किया जाएगा। जो नेक्स्ट लेक्चर्स होंगे हम इनकी टाइप्स को further further with detail discuss करेंगे। क्लियर? बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आज हम डिस्कस करेंगे pronoun। Pronoun क्या होता है, pronoun है क्या? वो लफ्ज़ या अल्फाज जो नाउन की जगह पर इस्तेमाल किए जाते हैं उनको क्या कहा जाता है? Pronoun। मिसाल के तौर पर अगर मैं कहता हूँ अली मेरा बेहतरीन दोस्त है, अली मुझसे मिलने आता है, अली बहुत पंक्चुअल है, अली हमेशा फर्स्ट आता है। तो मैंने बार बार अली कहा, तो अगर इसकी जगह अली की जगह मैं pronoun इस्तेमाल करूँगा तो इसको मैं ऐसे भी कह सकता हूँ अली मेरा बेहतरीन दोस्त है, वो मुझसे रोज़ मिलने आता है, वो बहुत पंक्चुअल है, वो हमेशा फर्स्ट आता है। तो अली की जगह मैंने क्या इस्तेमाल किया? वो। तो वो क्या हुआ? Pronoun। वो अल्फाज या लफ्ज़ जो नाउन की जगह पर इस्तेमाल किए जाते हैं, जो नाउन को रेपिटेशन से बचाते हैं, उनको क्या कहा जाता है? Pronoun। Clear? अब हम चलते हैं इसकी टाइप्स की तरफ। तो सबसे पहले इसकी टाइप है पर्सनल pronoun। पर्सनल pronoun कौन से होते हैं हम इनके बारे में पहले ही जानते ज़रूर होंगे। I, you, they, he, she वगैरह वगैरह को क्या कहा जाता है? Personal pronoun। Number second type है pronoun की इंट्रोगेटिव pronoun। इंट्रोगेटिव pronoun कौन से होते हैं? जो डब्ल्यू एच फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। मिसाल के तौर पर where, when, which, what, who वगैरह वगैरह, इनको क्या कहा जाता है? इंट्रोगेटिव pronoun। और याद रखें ये हमेशा सेंटेंस के स्टार्ट पे आते हैं और इसमें कोई ना कोई सवाल पूछा जाता है। मिसाल के तौर पर where, where is your book, when, when you will come, who, who is your friend, what, what is your name, which, which is your book. Clear? Number third type of pronoun, reflexive pronoun। याद रखें रिफ्लेक्सिव pronoun उनको कहा जाता है, उन अल्फाज को कहा जाता है जिनके लास्ट पे सेल्फ आ जाता है। मैंने क्या कहा? रिफ्लेक्सिव pronoun उन अल्फाज को कहा जाता है जिनके लास्ट पे सेल्फ आता है, उनको रिफ्लेक्सिव pronoun का नाम दिया जाता है। मिसाल के तौर पर my self, your self, their self वगैरह वगैरह। अगर इसको मैं सेंटेंस में इस्तेमाल करूं, I will do it myself, You will do it yourself. Clear? समझ आ गई? Okay, number four type of pronoun is indefinite pronoun. Indefinite इसके नेम से पता चल रहा है कि इसके बारे में क्लैरिफिकेशन नहीं है, इसके बारे में कन्फ्यूजन्स हैं। तो वो pronoun जिसके बारे में क्लैरिफिकेशन नहीं होती, कन्फ्यूजन्स होती हैं, उनको इंडेफिनिट प्रोनाउंस का नाम दिया जाता है। और वो कौन-कौन से हैं? ऑल, समवन, एनीवन, फ्यू वगैरह वगैरह। मिसाल के तौर पर अगर मैं कहता हूँ all are telling a lie, सारे सारे झूठ बोल रहे हैं। अब सब में मुझे नहीं पता कौन कौन शामिल है, यानी कन्फ्यूजन आ गई, तो इसको क्या कहेंगे? Indefinite pronoun. एक और एग्जाम्पल लेते हैं, someone is telling a lie, कोई एक झूठ बोल रहा है, कोई झूठ बोल रहा है, तो मुझे नहीं पता वो कौन है, तो ये क्या हो गया? Indefinite pronoun. Number four type of pronoun is relative pronoun. Relative का मतलब होता है रिश्तेदार। ये वो प्रोनाउंस होते हैं जो नाउन का ताल्लुक बताते हैं अगली मालूमात में, कि नाउन के बारे में जो कुछ कहा जा रहा है, यानी सादा अल्फाज में हम ये कह सकते हैं वो pronoun जो नाउन का ताल्लुक बताते हैं, नाउन का रिश्ता बताते हैं, उनको कहा जाता है relative pronoun. Now look at here, Rashid is the boy, Rashid वो लड़का है, हु ये रिलेटिव pronoun है जो कि मालूमात दे रहा है, बता रहा है राशिद के बारे में, मेट मी यस्टरडे, जो मुझे कल मिला था। This one is relative pronoun जो मालूमात दे रहा है राशिद के बारे में और आगे बात बता रहा है। ये वाली बात किसके बारे में है? राशिद के बारे में। यानी सादा अल्फाज में मैं ये कह सकता हूँ हु रिलेटिव pronoun है जो ताल्लुक बना रहा है नाउन का आगे वाली मालूमात के साथ। Clear? Second example, Pattoki is the city, Pattoki वो शहर है, वेयर जहां पर, where I have been living. Where किसके बारे में बता रहा है? पत्तोकी के बारे में, यानी कि पत्तोकी वो शहर है जहां मैं रहता रहा हूं, where I have been living. यानी कि रिलेटिव प्रोनाउंस वो प्रोनाउंस होते हैं जो नाउन के बारे में मालूमात बताते हैं, नाउन के बारे में ताल्लुक बताते हैं, नाउन का ताल्लुक बताते हैं, उनको क्या कहा जाता है? Relative pronoun. Clear? Now number six type of pronoun is reciprocal pronoun. Reciprocal का मतलब होता है उलट, और याद रखें इंग्लिश में सिर्फ दो ही रेसिप्रोकल pronoun इस्तेमाल किए जाते हैं। Now look at here, the first reciprocal pronoun is one another and the second one is each other. और याद रखें वन अनदर को इस्तेमाल किया जाता है जब बात करनी होती है दो से ज़्यादा अफराद के माबैन, और ईच अदर को इस्तेमाल किया जाता है जब बात करनी हो सिर्फ दो अफराद के माबैन। Now look at an example, Muslim respect one another. Muslim से मुराद बहुत ज़्यादा लोग हैं, दो से ज़्यादा हैं, तो मुस्लिम मुसलमान एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं, तो ज़्यादा हैं तो इसलिए मैंने इस्तेमाल कर दिया वन एंड अदर। क्लियर?
They love each other, मतलब यहाँ पर कपल की बात हो रही है, वो एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। They love each other यानी कि वो सिर्फ दो लोग हैं। Clear. Next one is demonstrative pronoun. Demonstrative demo, demo से मुराद इशारा करना। इंग्लिश में सिर्फ फोर डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun हैं, this, these, that, those. मिसाल के तौर पर अगर मैं कहता हूं this is my book, those are your cats, that was my game. Clear? मतलब इशारा करना, डेम डिमॉन्स्ट्रेटिव का मतलब है जो इशारा करता है, बताता है, उसको डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun का नाम दिया जाता है। The last one is possessive pronoun. Possessive pronoun मलकियत बताता है, किसकी? नाउन की। Now look at here, that pen that pen is mine. तो यहां पर यह मलकियत बता रहा है कि ये पेन मेरा है। This book is your, ये किताब तुम्हारी है। मतलब मलकियत को जो बताता है उसको पॉजेसिव pronoun का नाम दिया जाता है। ये था आज का हमारा लेक्चर। तो लेते हैं a bird eye view of today's lecture. आज हमने क्या पढ़ा? Pronoun, जो कि नाउन की जगह पर इस्तेमाल किया जाता है। फिर हमने देखी इसकी टाइप्स। तो टाइप्स में सबसे पहले हमने डिस्कस किया पर्सनल pronoun, जिसमें आता है आई, यू वगैरह वगैरह। उसके बाद आ गया इंट्रोगेटिव pronoun, इंट्रोगेटिव में डब्ल्यू एच फैमिली आती है। फिर हमने देखा रिफ्लेक्सिव, जिस वर्ड के एंड पे सेल्फ आ जाएगा वो क्या होगा? रिफ्लेक्सिव pronoun. फिर हमने देखा इनडेफिनिट pronoun, जिसके बारे में क्लियर नहीं होता, ऑल, फ्यू, सम वगैरह वगैरह। नंबर नंबर फाइव पे हमने देखा रिलेटिव pronoun, जो कि ताल्लुक बताते हैं नाउन का अगली मालूमात तक। क्लियर? फिर हमने देखा रेसिप्रोकल pronoun, जो सिर्फ दो ही हैं, वन एंड अदर को दो से ज़्यादा के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, ईच अदर को सिर्फ दो के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। फिर हमने देखा डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun, जो कि इशारा करते हैं, जिसमें आता है दिस, these, that, those वगैरह। क्लियर? फिर फिर हमने डिस्कस किया पॉजेसिव pronoun को, जो कि मलकियत बताते हैं, this book is your, this pen is mine वगैरह वगैरह। दो में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।